गुट आफटरनून तो अल आफ यू वेलकम तू आल इस टेंथ क्लास सेशन हम लोग 13 चेप्टर पर चल रहा है और हमने 13.1 और 2 के एक्जाम्पल समेथ दोनों एक्सराइज कम्प्रीट कर ली ठीक है आज हम लोग 13.3 एक्सराइज स्टार्ट करेंगे चार्ट दा एक्सराइज 13.2 एक फिगर को दूसरी फिगर में कनवर्ट करने पर स्मेशा वॉल्यूम आपस में एक्पल होता है क्योंकि एरिया स्टिम नहीं हो सकता क्योंकि दोनों का शेप अलग लगे तो जैसे मैं आपको एक छोटा सा एक्जाम्पल आपने अंदर एक वाटर को भरा और उसको आपने ट्रांसफर कर दिया किसमें एक कौनिकल वैजल में तो पानी की शेप बदल गई लेकिन पानी की कौनिकल कोई फरक नहीं पड़ा इतना पानी की quantity इसे पार से दोनों में आप तो क्या सेम होगा? radius 4.2 cm melted and recast into the shape of cylinder दो चीज़े हैं, एक spare और एक cylinder, पहले यहां पर heading spare का radius और cylinder का radius और cylinder की height यह symbol अलग लग होंगे क्योंकि दो अलग लग figure आपके पास है spare का radius है 4.2 cm और cylinder का radius है question में cm आपको cylinder की height निकाल आए मैं statement में लिखूंगा since metallic spare is melted and recast into the shape of cylinder आपको एक्जामनर को यह बात बतानी पड़ेगी कि आपने किस figure को किस figure में convert की तो book में लिखा हुआ है कि spare को melt करके सिलिंडर बना देगी therefore volume of spare equal volume of cylinder यह बात ध्यान रखनी है कि जब भी हम एक figure को दूसरी figure में convert करेंगे तो दोनों के volume हमेशा आपस में कैसे होंगे equal होंगे चलिए spare का volume का formula लिखते है four upon three pi r cube symbol हमने लिया हुआ है small और यहां होता है cylinder का formula pi capital r square h दोनों के radius का symbol हमने अलग है दोनों तरफ pi से pi cancel हो गया अब मैं value put कर रहा हूँ four upon three इसका radius मेरे पास है four point two multiply four point two multiply five और इसका radius है six into six और into कितना अब calculation को कैसे करेंगे four upon three multiply तीन बार four point two क्योंकि four point two इसका radius है यहां रखना diameter ना हो कहीं आपने convert ना कि यह दोनों six नीचे आ गए और यहां बच गया आपके पास करना शुरू करते हैं यह कटके one point four आ गया और six का table four point two चलाया points फिर से six का table चलाया points अब मैंने अगर इन चारों को multiply कर दिया तो मेरे पास cylinder की height आ जाएगी आए इन सबको multiply करते हैं पर पास और को रास्ता भी यह 15 फोर्जा 56 यह हो गया हमारे पास 14 फोर्जा 56 यह 5.2 और multiply point four equal कितना है आए 5.6 की 49 से multiply नो चिक बन और नो पास 4 45 4 47 height आ गई हमारे पास 2744 और unit चल रही है centimeter में और दो और एक तीन number पहले point आएगा answer आ गया 2.744 यह मेरा 13.3 का पहला question है अगर आपके पास NCRT की book हो तो आप अपना two points four centimeter is the right answer ठीक है एक figure को दूसरी figure में convert कर दिया तो दोनों के volume हमेशा आपस में equal होते हैं तो spare को melt करके cylinder बना दिया naturally अगर दो अलग-लग figure है तो दोनों के radius का symbol भी अलग-लग होगा और value भी अलग-लग होगी तो दोनों के volume को equal रखा height हमार पास नहीं थे और हमारा height का चलिए next question पर चलते हैं next question में किस figure को किस figure में convert कर दिया question में लिखा हुआ है metallic spares जिनके radius है 6,8 और 10 इन सब को melt करके एक single spare बना दिया ठीक है तीन अलग-लग हमारे पास spare है 3 metallic spare पहले का radius r1 तूसरे का r2 और r3 6 cm 8 cm और तीसरे का answer है 10 cm और जो नया metallic spare बनाया है single solid single solid pair ठीक है set radius इसका radius हम लोग ने क्या माल लिया radius माल लिया capital right अब question में कह रहा है कि आपको इस capital r का answer निकाल मुझे statement लिखना पड़ेगा since 3 metallic pairs are are belted to form a single sphere therefore volume of single sphere square equal sum of volume of three spares के देखिए तीन स्पेयर को melt करके अकेला एक स्पेयर बना दिया तो अकेले उस नए स्पेयर का volume तीनों volume के sum के एक्वल होगा volume of single sphere का मैं formula आपके सामने लिख रहा हूँ 4 upon 3 capital R cube और यहां 4 upon 3 pi r1 cube दूसरे का 4 upon 3 pi r2 cube तीसरे का 4 upon 3 pi r3 यह देखिए तीन अलग-अलग sphere को melt करके एक नया sphere लिए कुछ देखते हैं common वह तो common 4 upon 3 common है pi common है किदर से बच गया r1 cube इधर से बच गया r2 cube और इधर से बच गया r3 चीक क्या करेंगे दोनों तरफ मुझे दिखाई दे रहा है कि 4 upon 3 pi से 4 upon 5 can be रहा है अब देखिए क्या बच गया हमारे पास r cube equal r1 cube plus r2 cube plus r3 यह value put करते हैं करके 6 का cube 8 का cube और 10 का cube capital r cube equal हो गया 216 और यह हो गया 512 और यह हो गया 1000 ठीक है अब 1000 512 और 216 को plus करते हैं और तो 8 एक और 5 और 2 172 r cube equal 172 r का answer निकालने के लिए इसका cube root कर देंगे 172 यह 172 8 के factor 2 8 जा और 1 आया 2 6 जा 12 जा कितना 8 यह फिर से इसको पूरे number को 2 से cancel करते हैं और देखते हैं कि 2 से cancel हो I think मैं अगर इसका cube root करूँ तो हो गया 2 2 क्या आ गया के पास 3 बार तो 3 आएगा और 3 बार ही 4 आएगा क्योंकि 2 cube root है तो 3-3 का pair बन गया 1 3 बार निकाल लिया 1 4 बार निकाल लिया आपका answer आ गया 12 यह देखे ठीके यह देखे ऐसे 2 6 बार आएगा तो यानिकि pair बनेंगे तो 4 3 बार आएगा ठीके और 3 बार 3 आएगा तो 9 3 बार 24 64 64 मैं इन दोनों का अगर multiply कर दूंगा तो 1 7 2 8 आएगा तो pair बन गए 3 और 4 के एक 3 बार एक 4 बार आपका answer आगया 12 से आप एक चोटा सा statement लिखे कि सो ता रिडियस ओफ रिजल्टिंग स्पेर इस कितना 12 सेंटीमेटर या आपका answer आगया ठीके चलिए question number 3 पर चलते है 3 देखे क्या लिखा है a 20 meter deep well with a diameter 7 meter is dug and the earth from the digging is evenly spread to form a platform find the height of the platform एक cylinder को खोदे खोदे इतनी मिट्टी उसमें से निकली उसको फैला कर platform बना दिया क्या लिखूंगा since cylindrical well is dug and earth from digging both के जो मिट्टी निकली is evenly spread to form a platform so volume of cylindrical well equals volume of platform platform ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है पता ये cylindrical well का फॉर्मुला क्या होता है पाई आर स्कॉर एट और प्लेटफॉर्म क्यूब आट की फॉर्म में है तो इन्टू बी इन्टू या कैपिटल है पाई की कोई वैल्यू गिवन नहीं है 22 upon 7 रेडियस कोश्चन के अंदर चेक करते हैं कितना है 7 डायमेटर है रेडियस हो गया 7 upon 2 7 upon 2 कितने मेटर नीचे गहरा खोदा 20 मेटर दी तो और किवाइट की लेंद कितनी है 22 रेड कितनी है 14 और इसकी हाइड आपसे कोश्चन कि 7 से 7 काट देते हैं 2 का डेबल 20 पर चलाते हैं और 2 का डेबल 2 पर चलाते है यह बच गया 11 इंटू 7 इंटू 10 और 22 और 14 आ गए नीचे और इकिवल आगिया h की 7 इंट्वर चलाते है 2 का डेबल 20 पर चलाते है 5 और 11 का टेबल 22 पर चलाते है 2 का डेबल 5 पर चलाते है h का पसर आगिया 2 *** यानि कि आपने टेट फ़र्म की हाइट निकाल आग तो हाइट औफ प्लेट family is 2.5 कि आपका answer हो एक कुँआ खोदते गई यह देखिए आपने कुँआ खोदा और उसमें फिला दिया और सारा का सारा फिला कर आपने एक कि वाइट की फॉर्म में एक क्या बना दिया प्रेटफॉर्म बना दिया जब सिलिंडर से क्वाइट फॉर्म होने के लिए अपने कौंटिटी में जोर जाती हो होता है आपको उतनी कौंटिटी में का यहाट वापिस मिल से डोनों का वॉल्यूम हमेशा quantity same होने का वयलूम ऐसे cylindrical outside बना दिया तो ने यह से दोनों का वॉल्यूम से हो गया यह जोकि जितनी मॵória को खोते-खोते निए उतनी ही मिटी का हमने क्या ऑनाया उतनी ही मिटी का हम लोगोंने you प्लेट फॉर्म बना दिया तो दोनों के वॉल्यूम हमेशा आपस में क्या हो गए सेम हो गए तीनों कोश्चन हमने कम यह बड़े इंपॉर्टन कोश्चन अपकी इसी इसका कोश्चन लिए ध्यान से बढ़ते हैं कि वैल ऑफ डायमेटर थ्री मीटर इस टग फॉर्टीन क्या होता है मैं एक एक सिरिंड्रिकल वैल बनाऊंगा यहां से देखिए गाँ कि यह मैं आपके साथ वैल बनाऊंगा वहां कि इतने मेटर की इतने कह रहा है कोश्चन में लिखा हुआ है 14 मीटर डीप वहां जमीन के नीचे के हिस्से को बोलते हैं जो जमीन के नीचे से मिट्टी को निक निकाला गया उसको उपर फिलाकर ऐसे चारो तरफ एक सर्कुलर रिंग बनाकर इतनी हाइट तक एक एमबेक्मेंट यह जो आपको ज कि ग्राउंड से बाहर का पार्ट एमबेक्मेंट है और ग्राउंड के अंदर का पार्ट जो है वो क्या है वो आपके पास वैल सिरिंडिकल वैल कितने मेटर कह रहा है कोश्चन के अंदर लिखा हुआ है कि यह 14 मेटर डीप है फोर मेटर विड्थ यह जो विड्थ दे रखिया यह कितने मिटर है इसे पहले मैं लिखूंगा इनर रेडियस इनर रेडियस ट्रैकेट में स्मॉल आर क्या करूंगा थ्री को टू से डिवाइड किया वन पॉइंट फाइव हम मैं लिखूंगा विड्स ओफ को हिंदी चबूतरा तो चबूतरे के उपर बैठा हुआ है चबूतरा यानि कि जमीन के बाहर का कुएँ का हिस्सा चबूतरा कहलाता है यानि कि एमबेक्मेंट कहला और नीचे के इस सिखुल कुएं बोलते हैं सिंटिकल वैल बोलते हैं यह बात आप धान रखिएगा विट्स को प्लस कर देंगे, यह हो जाएगा 5.5, यह बास नमझ में, 4 में 1.5 प्लस कर देंगे, अब क्या लाई लिखेंगे, since cylindrical well is dug out to form an embankment. So, volume of cylindrical well equal, पताओ क्या, volume of embankment. पताओ क्या है, अंदर की तरफ है, जमीन के अंदर है, और जमीन के अंदर, देखिए, उसका जो, क्या नम है, जमीन के अंदर का हिस्सा जो है, वो, वो आउटर नहीं है, वो इनर पार्ट है. तो formula में रिखेंगे, पाई small r square, अब देखिए, embankment का volume कैसे निकले, ये भी बहार cylinder है, और अंदर भी cylinder है, क्या करेंगे, आउटर volume of cylinder में से, inner volume of cylinder को, क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, देखिए, ये हो गया, पाई capital r square h, हाइट का symbol अलग ले लिए, और यहां हो गया, पाई small r square, capital h, यहां रखना, ये embankment की हाइट है, जमीन से उपर का हिस्सा है, और इधर क्या चल रहा है, पाई r square h, तो पाई r square h, आप इसमें से कुछ common ले लिजिए, पाई और h common ले लिए, अंदर बच गया, r square minus r square, और h capital आएगा, हाँ, capital h, embankment की हाइट, जो question के अंदर आपको निकाल ले लिए, पाई से पाई cancel कर दिया, r square h, एक बार r में r plus, और एक बार r में r minus, बताइए radius question के अंदर inner radius कितना है, 1.5 into 1.5 into, इसकी height है 14, एक बार 5.5 में 1.4 plus, और एक बार 5.5 में 1.4 minus, तो यह हो गया, 1.5 into h छूट गया है, पाईगा, into 1.5 into 14, h multiply, यह हो गया, 5 plus 4, 9, 6.9, और 5 में से 4 गया, 1, 5 में से 4 गया, इन दोनों को device में ले जाते हैं, capital h की value हो गई, 1.5 into 1.5 into 13, upon 6.9 into 4.1, तेखिए, 4.1 तो बचेगा, 5 में से 4 की, 5.5, और 1.4, 5.5 में 1.4 plus करेंगे, और 1.4 नहीं, ते गलत हो, यहां हमने गलत लिख दी, 5.5 में, 1.5 plus, और 5.5 में से 5.5 minus, चलिए, यह हो गया, 5 और 1, 6, 7, और इन दोनों को minus करेंगे, तो तो ठीक करके लिख देए, यहां divide में क्या आ गया, divide में आ गया, 7 into कितना 4, और यह 14 है, और यह 14 है, ते डिवाइट करते हैं, 7 to 14, 2 to 4, और height हो गई, 2.25, इन दोनों को multiply करके, आप 2, ते डिवाइट करते हैं, 2 बन जा 2, 2 बन जा 2, 4, 2 फाइव जा 2, यह आपका answer है, आप चाहें तो अपनी बुक्ष से इस एक, तो चेक कर सकते हैं, आपका answer आ रहा है, 1.12, यह आपने embankment की height निकाल, बड़ा अराम से ध्यान से question को समझे, यह दो cylinder बने हुए है, दो cylinder, उपर circular base बना, ठीक हैं, अगर मैं, मिट्टी कहां हैं, यह जो हमने इसमें से सारी मिट्टी निकाली, नहीं रख दी, यह, अंदर से तो यह खोकला है, क्योंकि कुँए है, आप इसमें कुछ भी डालोगे तो अंदर चला जाएगा, तो ground से नीचे के part को क्या बोलते हैं, cylindrical well, और ground के अंदर से जो मिट्टी निकाल कर चारोत्राफ मेड बना दी, इसका नाम है चबूत राज, इसको इंग्लिश में बना तो यह दो सिलेंडर बन गए, और यहां सारी जगे मिट्टी फैल गए, तो क्या किया, इस में से जितनी भी मिट्टी निकली, सब यहां पर फैल गई, और embankment बन गए, तो नीचे जो cylindrical well का volume था, वो embankment के volume के एक वलो, यहनि कि outer cylinder में से एक कर दिया, और इस तरह से solve करते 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 हैं, तो आज की class को ही खतम करते हैं, और आप लोगो 13.3 के हमने 4 questions आपको complete करा दिये, आप इसकी अच्छे से practice करिये, और जब यह आपके अच्छे से question complete होताएंगे, next day मैं आपको आगे की, तो thank you very much, good day, take care, और अच्छे से revision करिये, जिन बच्चों को formulae याद नहीं है, formulae भी याद करिये, और जिन बच्चों ने अभी तक इस channel को subscribe नहीं चाहिए, और कुछ बच्चे अगर इसमें sign करना चाहें, sheets बगारा के लिए, तो भी इस चाहिए को sign कर सकते हैं, ठीक है, thank you very much, have a good day, शादे